नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। आज का टॉपिक है Best 5 Mutual Fund. अगर पाँच Mutual fund से शुरुआत करना है SIP या वन टाइम से, तो फंड का नाम है S B I small cap, Nippon small cap, Quant small cap, S B I two fifty index fund और Motilal two fifty micro cap index. अगर SIP करना है तो पांचों में बराबर बराबर SIP कर देंगे, लेकिन अगर वन टाइम करना है, थोड़ा थोड़ा पैसा लगा के वन टाइम लगाना है, तो ये तीन फंड ही वन टाइम अलाउ करते हैं। पचास पचास हज़ार करके एक एक लाख रुपए करके लगाना है, बाकी में SIP चलाना है। तो इस तरह से Quant small cap, S B I two fifty index, Motilal two fifty index fund में वन टाइम भी कर सकते हैं। ये जो मैंने लिया है, जो रिस्क थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं, जिनका एज 20 से 45 साल एज है, नौकरी कर रहे हैं, अच्छा खासा पैसा आ रहा है और रिस्क ले सकते हैं यहाँ से 10-15 साल तक, टाइप वन टाइप मतलब जो रिस्क ले सकते हैं उनके लिए ये फंड हमने सजेस्ट किया है। यहाँ पे एक क्वेश्चन आएगा, पहले तो आप कुछ और फंड बोल रहे थे, अभी दो एक्स्ट्रा फंड नया जोड़ दिए, तो ऐसा है ना, सैकड़ों फंड है, कोई ऐसा नहीं कि वही फंड है उसी से वेल्थ क्रिएशन होगा, सैकड़ों फंड है। कहीं आपको लग रहा है कि ये फंड एक्स्ट्रा आ गया, ये तो नया फंड बता दिया गया, तो इसमें आपको अगला पैसा आता है, जोड़ सकते हैं फंड को, तो जोड़ भी सकते हैं। तो सैकड़ों फंड है, उसमें से पांच बताना है, तो पांच कौन सा अच्छा होगा कौन सा नहीं होगा, ये इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड भी होता रहेगा। अब यहाँ पे जो भी आपको चेक करना है, इसमें एयूएम चेक करना है, एयूएम जिसमें ज़्यादा होगा उस फंड में ज़्यादातर घुसना है। अब यहाँ पे लाइव उदाहरण लेते हैं कि 2013 में किसी ने इन्वेस्ट किया 50 लाख रुपया, तो कितना पैसा हुआ और मार्केट बढ़ गया जैसा कि अभी बढ़ा हुआ है। 2014 में एक साल के बाद इन्वेस्ट किया तो कितना हुआ, यहाँ देखते हैं। निप्पॉन India स्मॉल कैप किसी ने 50 लाख रुपया 2014 में लगाया तो आज पैसे का वैल्यू है 4 करोड़ 23 लाख। लेकिन एक साल पहले लगाया, 2013 में लगाया, जब मार्केट गिरा हुआ था, तो उसी 50 लाख का वैल्यू 10 करोड़ 7 लाख रुपया है। पहले एक साल पहले आधे से भी कम है और यहाँ 10 करोड़ तक पहुँच गया। 31% का सालाना रिटर्न दिखा रहे हैं, और जबकि बढ़े हुए मार्केट में लिए तो 23% का सालाना रिटर्न दिखा रहे हैं। एसबीआई स्मॉल कैप का बात करें, 2014 से 50 लाख का वैल्यू 4 करोड़ बनाया है। अगर एक साल पहले से अगर देखा जाए तो एसबीआई स्मॉल कैप ने 7 करोड़ अड़सठ लाख बनाया है, अट्ठाईस दशमलव वन एट परसेंट का रिटर्न है। तो इस तरह से करके एक साल में इतना ज़्यादा फर्क है। इसलिए बोलते हैं जब गिरावट हो तो डरना नहीं है, थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ खरीदना है, तो इस तरह का रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। अगर इनके पोर्टफोलियो होल्डिंग का बात करें तो निप्पॉन India स्मॉल कैप, इसका पोर्टफोलियो होल्डिंग अगर देखेंगे तो इतने स्टॉक में इन्होंने पैसा लगा के रखा है। अगर आप फंड मैनेजर को पैसा 1 लाख, 2 लाख, 1000 कुछ भी देते हैं तो ये सारे इतने कंपनी में पैसे चले जाते हैं। आप कहते हैं ना पैसा डूब जाएगा, तो डूबने का मतलब है ये सारे कंपनी डूबना चाहिए तब जाके पैसा डूबेगा। निप्पॉन India स्मॉल कैप का अगर देखते हैं तो 216 217 कंपनी में पैसा इन्वेस्टेड है। क्वांट स्मॉल कैप का बात करें तो टोटल 81 कंपनी में पैसा डाइवर्सिफाइड है। एसबीआई स्मॉल कैप का, एचडीएफसी स्मॉल कैप का, दूसरे फंड का आप कॉम्बिनेशन देख सकते हैं कि पोर्टफोलियो होल्डिंग क्या है। यहाँ पे जब इन पांच फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ देखते हैं कि कहाँ तक पैसा आपका डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है पूरे मार्केट में। तो यहाँ से यहाँ तक चौवन सौ कंपनी पूरे मार्केट में है। सौ कंपनी को लार्ज कैप बोला, डेढ़ सौ को मिड कैप बोला, फिर ढाई सौ को 250 इंडेक्स फंड स्मॉल कैप में बोला, उसके बाद ढाई सौ को माइक्रो कैप इंडेक्स बोला। तो यहाँ पे अगर पैसा लगाया तो S B I two fifty index fund में ये ढाई सौ कंपनी गया, ऊपर का ढाई सौ हट जाएगा, उसमें एक में भी नहीं जाएगा। अगर माइक्रो कैप बोले मोतीलाल का तो इसमें ढाई सौ में चला गया। लेकिन यदि स्मॉल कैप बोले, S B I small cap, Nippon small cap, H D F C small cap, Quant small cap, ये फंड अगर बताया तो यहाँ से लेके मतलब लार्ज कैप मिड कैप को छोड़ करके बाकी जितना है चौवन सौ कंपनी तक फंड मैनेजर कुछ भी खरीद सकते हैं। ये स्मॉल कैप का मतलब है अक्रॉस द मार्केट कहीं भी फंड मैनेजर खरीद सकते हैं। लेकिन अगर इंडेक्स फंड बोला, स्मॉल कैप इंडेक्स बोला, तो सिर्फ इतना सा ढाई सौ खरीदेंगे, ऊपर का ढाई सौ कंपनी छोड़ देंगे, उसके बाद जो कंपनी आएगा वो। अगर माइक्रो कैप बोलेंगे तो सिर्फ ये, लेकिन सिर्फ स्मॉल कैप बोला, एक्टिवली मैनेज फंड है, तो पूरे में कहीं भी फंड मैनेजर स्टॉक को चुन सकते हैं। तो ये सिलेक्शन उनके लिए है जो थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं। लार्ज कैप मिड कैप थोड़ा कम चलता है तो रिस्क वहाँ पे कम है। अगर एज आपका ज़्यादा है और रिस्क कम लेना है तो इन कंपनी में भी जा सकते हैं, लेकिन समय है आपके पास, ग्रोथ ही फैक्टर है, तो इन कंपनियों में लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा डाइवर्सिफिकेशन होगा। एक क्वेश्चन इन दिनों काफ़ी पूछा जा रहा है, अभी SIP करें या वन टाइम करें। अभी एक से दो साल मैक्सिमम SIP अमाउंट आप इन्वेस्ट कीजिए, पच्चीस हज़ार का SIP, पचास हज़ार का, एक लाख का, जो पैसा है SIP के मोड में झोंकते चले जाइए, वो ज़्यादा अच्छा होगा। यहाँ पे अगर इन पांच फंड के कॉम्बिनेशन में पैसा डाला और पंद्रह परसेंट का रिटर्न एक्सपेक्ट कीजिए, एक्सपेक्ट करने बोलता हूँ, क्या मिलेगा वो तो आने वाला दिन ही बताएगा। पंद्रह साल में पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिले और पंद्रह हज़ार पर मंथ SIP अगर करते हैं तो एक करोड़ रुपया लगभग बनता है। जिस दिन ऐसा एक करोड़ बनेगा वहाँ से साठ हज़ार रुपये पर मंथ, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार पर मंथ भी वहाँ से ले सकते हैं उसी फंड में जहाँ पे रिमेन इन्वेस्टेड है। आप कभी भी बीस परसेंट ऊपर नीचे दे सकते हैं मार्केट को, क्योंकि रिस्की फंड है, ऊपर नीचे होएगा। कितना होगा, अगर मान लेते हैं बीस परसेंट डाउन हो जाए, ये एक करोड़ था, बीस परसेंट डाउन हुआ, अस्सी लाख बचा। अगर इसको कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करना जरूरी है, खुद से कैलकुलेट करेंगे, पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ किया, पंद्रह साल किया और एक करोड़ मिलना था, ना मिल के अस्सी हज़ार मिला, तो बारह दशमलव फाइव एट परसेंट का रिटर्न मिला, जो कि बैंक पोस्ट ऑफिस से डबल है। लेकिन एक साल धैर्यपूर्वक बने रहिए, पता चलेगा अगले साल जो है तीस परसेंट प्लस का रिटर्न मिल रहा है, तो जो पीछे का गिरावट था वो भरपाई यहाँ पे हो जाएगा। और ये सब अगर नहीं करेंगे, इससे डर के निकल जाएंगे और पंद्रह हज़ार रुपया पंद्रह साल वही safe safer bank post office में करेंगे, सात परसेंट के रेट से सैंतालीस अड़तालीस लाख रुपया बनेगा। उससे एस डब्ल्यू पी करना है, पेंशन करना है, क्या करना है, आप तो Mutual fund में जाएंगे नहीं। अगर बैंक पोस्ट ऑफिस में वहीं से जो मिलना है मिलेगा। अब दूसरे टाइप का लोग देखते हैं कि रिस्क कम लेना है, एज पैंतालीस से ऊपर है, तो लार्ज कैप में भी लगाना है, मिड कैप में भी लगाना है, स्मॉल कैप में भी लगाना है, मल्टी कैप में, फ्लेक्सी कैप में, सब में लगाना है। थोड़ा सा आपको ग्रोथ का भी इच्छा होगा कि बढ़, बढ़ जाए पैसा, तो लार्ज कैप को सिर्फ हटा करके S B I two fifty index fund डाल दीजिए, बाकी सब वही रहेगा, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap. इसमें जो देखना है ना, एयूएम एकदम आंख फाड़ के देखना है। सबसे ज़्यादा एयूएम जिसमें है, पहली बार पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इस तरह से एयूएम वाइज में लगाना है। कैसे चेक करेंगे AUM wise? Star SIP में आएंगे, मिड कैप सेलेक्ट किया, एयूएम वाइज यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। सबसे ज़्यादा एयूएम जिसके पास है पचहत्तर हज़ार crore, H D F C mid cap opportunity यहाँ पे लगा देंगे। पिछले 10 साल में 10 लाख का 2014 से लेकर अब तक बासठ लाख रुपए बनाया है, उन्नीस दशमलव नाइन नाइन परसेंट का रिटर्न दिया है। जो एक्सपेंस है, फंड मैनेजमेंट, एडवाइजर चार्ज जो भी है वो काट के ही आपको दिखाया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद अगला है स्मॉल कैप, इसमें भी एयूएम वाइज सबसे ज़्यादा एयूएम किसके पास है, इकसठ हज़ार crore, Nippon India small cap. तीसरा कैटेगरी है मल्टी कैप, मल्टी कैप में निप्पॉन India मल्टी कैप अड़तीस हज़ार करोड़ का। आप कहेंगे कि नहीं ये भी फंड अच्छा कर रहा है, ये भी फंड अच्छा कर रहा है, फिर डाइवर्सिफाइड करके लगा दीजिए। अगर आपके पास एक लाख लगाना है, पच्चीस पच्चीस हज़ार करके टॉप फोर में एयूएम वाइज में चले जाइए। नेक्स्ट कैटेगरी है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप, अठहत्तर हज़ार करोड़। एक बैंक समा जाए जिसके पास इतना एक फंड में पैसा है, अठहत्तर हज़ार करोड़ बहुत होता है। पिछले 10 साल में 10 लाख का पैसा बनाया है, पचपन लाख निन्यानवे हज़ार, अठारह परसेंट का सालाना रिटर्न यहाँ पे जनरेट करके दिया है। तो इस तरह से करके जो कम रिस्क लेना चाहते हैं इस तरह से करके लगाएंगे। जो भी आप लगाएंगे 10 से 15 साल में वो बैंक पोस्ट ऑफिस से आपको 2 गुना रिटर्न यहाँ पे मिल जाएगा। एक तीसरा कैटेगरी आता है, एकदम जीरो रिस्क लेना है, रिस्क नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं चाहिए। एक करोड़ रुपया है बैंक में रखा हुआ है, बताइए, एकदम रिस्क, हमारा पैसा कम नहीं होना चाहिए। तो उसमें दो डब्बे का खेल है, डेट फंड में पैसा रहेगा, उछल उछल के थोड़ा थोड़ा जो ग्रोथ होते जा रहा है वो स्मॉल कैप में चलते जाएगा। इस डब्बे के खेल को एसटीपी बोलते हैं, सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान। आपने एक करोड़ यहाँ रखा या दस लाख रखा या पच्चीस लाख रखा, धीरे धीरे इसमें जो ग्रोथ हो रहा है, रिटर्न हो रहा है, वो पैसा स्मॉल कैप में चलते जाएगा। उदाहरण के तौर पे S B I short term debt fund में बीस लाख रुपया रखा और अगले महीने से जो इसका जो रिटर्न होएगा लगभग कैलकुलेट कर कर लिए साल का छः परसेंट, तो दस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ से निकालते चले जाएंगे और इसको छलांग लगा के S B I small cap में पहुंचाते जाएंगे दस दस हज़ार रुपया। ये जो बीस लाख है हमेशा ये बरकरार रहेगा, बीस लाख। थोड़ा सा कम डेट फंड में भी आपको ऊपर नीचे इंटरेस्ट रेट का ऊपर नीचे होता है, थोड़ा सा कम पाँच सौ हज़ार दो हज़ार कम होता हुआ नज़र आएगा। बीस लाख रुपया सदा आपका ये बरकरार है, थोड़ा थोड़ा बढ़ भी सकता है। क्यों? क्योंकि छः परसेंट के रेट से कर रहे हैं, सात साढ़े सात परसेंट का रिटर्न दिया तो ये पैसा थोड़ा सा बढ़ता हुआ भी नजर आएगा। और जो हर दस हज़ार रुपया यहाँ से माइनस हो रहा है और इसमें प्लस होता जा रहा है स्मॉल कैप में, तो ये चलता गया।
ये 21 लाख भी हो गया, 22 लाख भी हो गया। लास्ट में देखते हैं 10 साल का रिकॉर्ड कि यहाँ पे ये पैसा जो 20 लाख लगाए थे बाईस लाख पंचानवे हज़ार हो गया, और वो पैसा जो दस दस हज़ार रुपये पर मंथ जा रहा है यहाँ पे इकतालीस लाख इक्यानवे हज़ार हो गया। तो टोटल कम्बिनेशन में पैसा जो हम 20 लाख रुपए लगाए थे उस 20 लाख का वैल्यू चौंसठ लाख सतासी हज़ार हो गया पिछले 10 साल में, जो कि बैंक पोस्ट ऑफिस कभी नहीं कर सकते थे। तो इस तरह से करके एकदम सेफ, सेफर, सेफेस्ट, आपका मूलधन कभी जीरो ना हो। तीसरे कैटेगरी के लोग जो बिल्कुल ही रिस्क नहीं लेना चाहते हैं इस तरह से जा सकते हैं। अब आज इन्वर्टेड कॉमा में एक बात करते हैं जो कभी नहीं किया। हम सब लोग बचपन में नाइन टेंथ फिजिक्स में पढ़े होंगे, दूरी का मापक मीटर होता है और एक मीटर सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। कोई माइका लाल इसको चेंज नहीं कर सकता है, ये नहीं बोल सकता है आज से नब्बे सेंटीमीटर इक्वल टू एक मीटर, कोई नहीं बोल सकता है। भार का मापक किलोग्राम, एक किलोग्राम इक्वल टू थाउजेंड ग्राम, इसको भी कोई कम नहीं कर सकता है, एकदम स्वर्णिम अक्षर में लिखा हुआ है कहीं पे। समय का मापक घंटा, घंटा मतलब साठ मिनट, इसको भी कोई कम ज़्यादा कर नहीं सकता है, कोई आ जाए मोगेम्बो। द्रव्य का मापक लिक्विड चीज को मेजर करना है तो इसका तो लीटर, एक litre equal to thousand cubic centimetre. अब भार में आप आम, आलू, लोहा, चांदी, सोना कुछ भी मापो वो भार बराबर होगा, ठीक है। आप समय में किसी को दौड़ा दो, राम, मोहन, दिनेश, गणेश, सबके लिए टाइम बराबर ही होगा। द्रव्य, पेट्रोल नाप लो, दूध माप लो, पानी माप लो, कुछ भी माप लो, वो लीटर लीटर ही होगा। ऐसा नहीं कि किसी के पास जाएंगे तो लीटर उसका इतना बड़ा होगा, किसी का इतना बड़ा होगा, किसी का इतना बड़ा होगा, स्टैंडर्ड, तो वो कम ज़्यादा नहीं होगा। ठीक उसी तरह आप बहुत चीज़ पढ़े होंगे किताबों में, सैकड़ों चीज़ पढ़े होंगे, एक चीज़ मोगेम्बो ने कहीं नहीं लिखा, कहीं कभी कभी लिखा ही नहीं, वो है मूल्य का मापक। रट्टा मार लीजिए, काम आएगा। मूल्य का मापक, उसका मानक ये होता है, और जिसका स्टैंडर्ड जो बोलते हैं ना यहाँ पे यूनिट, मानक यूनिट, ये दस रुपया इक्वल टू होता है एक तोला गोल्ड। और ये मापक सेम होता है किसी भी चीज के लिए, कुछ भी खरीदेंगे मानक सेम होगा, खरीदा कुछ भी जा सकता है लेकिन मानक सेम होगा। ये चीज अगर पता होता सबको तो हम जिस स्थिति में आज पहुंच गए हैं, वो सोने का चिड़िया कहाँ उड़ के चला गया, वो एक सॉफ्टवेयर के तहत ये गया है। अगर ये सब लोग जान जाए तो चिड़िया फिर से वापस आ सकता है। इन्वर्टेड कॉमा बंद करते हैं। कुछ कमेंट्स का बात करते हैं। सर मैं ऑप्शन ट्रेडिंग करके चार लाख निपटा दिया, लास्ट वीक एक लाख चला गया। मैं हमेशा बोलता हूँ जिनको पता नहीं है ना, अगर आप पूछते हैं कौन सा स्टॉक खरीदूं, डीमेट कैसे खुलता है, इसका मतलब आपके लिए मार्केट बना ही नहीं है। आप सीधा जाइए एसबीआई का ब्रांच, एसबीआई स्मॉल कैप में दस हज़ार का SIP कर दीजिए। आईसीसी का ब्रांच, एचडीएफसी, एक्सिस का ब्रांच, स्मॉल कैप उस बैंक का जो भी स्मॉल कैप है, Axis small cap, ICICI small cap, HDFC small cap, Kotak small cap, जहां दिखे बैंक वहां चेक घस के दे दीजिए। धीरे धीरे करके अच्छा खासा पैसा हो जाएगा, यहाँ से दूर हो जाइए। अगला है ऑप्शन ट्रेडिंग में पिछले तीन साल में 93% लोगों ने 1.81 लाख करोड़ का लॉस किया, हम SIP में सेफ हैं। अगर मैं बात करता हूँ ना, मैं बोलता हूँ ना हमेशा स्मॉल कैप का बात करता हूँ, सबसे खराब वाला फंड पिछले तीस साल में जो बॉटम का होगा, उसने 10 लाख का पीजीआईएम स्मॉल कैप पिछले तीन साल का 2021 में 10 लाख लगाया था, उस पैसे का वैल्यू आज तीन साल के बाद पंद्रह लाख बहत्तर हजार है, सोलह परसेंट का रिटर्न। क्या बुराई है, जहां पैसा जीरो हो जाए मूलधन भी, उसके बदले में अगर पंद्रह लाख बहत्तर हजार होता है बॉटम वाला फंड, तो क्या हो बुराई है। और टॉप का अगर फंड देखें कि 10 लाख का उसने कौन सा बनाया है, बाईस लाख संतावन हज़ार, इकतीस परसेंट का सालाना रिटर्न, फंड का नाम है निप्पॉन India स्मॉल कैप। तो दूर रहना है, जो चीज़ नहीं जानते हैं बेहतर है कि एक्सपर्ट को, फंड मैनेजर को दे दीजिए। Mutual fund उसी का नाम है जिनको कुछ नहीं पता है, और जिनको ज़्यादा भी पता है ना वो भी ज़्यादा कुछ उखाड़ नहीं पाते हैं। Mutual fund safe, safer, safest है, अच्छा खासा पैसा बन जाता है। और फिर आप इन झंझटों से हट करके जो भी काम करते हैं उसमें ज़्यादा निपुणता से काम करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा खासा इनकम होगा। वहाँ वहाँ से बचे हुए पैसे को धीरे धीरे करके SIP mutual fund में लगाते रहिए, अच्छा खासा वेल्थ क्रिएशन हो जाएगा। मेरा एज बासठ साल होने वाला है, एक रिटायर अध्यापक हूँ, मैं Mutual fund में निवेश करना चाहता हूँ, मुझे इसके बारे में थोड़ी जानकारी चाहिए, बताएं। अगर आपका एज इतना है और टाइम आप देना चाहते हैं, कम से कम दस साल का टाइम रखिए। आपने बैंक एफडी में जाके रिन्यू कराया है, सात साल, आठ साल, नौ साल के लिए रिन्यू कराया है, तो जाहिर सा बात है उस पैसे का जरूरत आपको आठ नौ साल है नहीं, जो भी एफडी का ड्यूरेशन है। तो वैसा आप टाइम यहाँ पे दीजिए, सात साल, आठ साल, नौ साल टाइम दीजिए। तो फंड आप नोट कर लीजिए, quant active fund multi cap category में Nippon India multi cap, Invesco India multi cap, तीन फंड में आप बराबर बराबर करके जो भी पैसा डालना चाहते हैं, एक एक लाख रुपया, दो दो लाख रुपया करके बराबर बराबर करके डाल के एफडी की तरह छोड़ सकते हैं, ठीक है। और यदि आपके पास मंथली पैसे बचते हों आठ दस हज़ार, तो इन्हीं तीन फंड में बराबर बराबर करके SIP लगा देंगे। ध्यान यही रखना है कि मार्केट है ऊपर नीचे होगा, दस बीस परसेंट आप मार्केट में कभी भी दे दीजिए, ऊपर नीचे होगा, लेकिन आठ साल, नौ साल, दस साल के लिए बने रहेंगे तो एवरेज आपको बैंक पोस्ट ऑफिस से ज़्यादा रिटर्न यहाँ पे मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सरकारी कर्मचारी के वार्षिक आय में ऐड किया जाता है या नहीं? आप देखिए, जो भी Mutual fund में आपने पैसा लगाया, मान लीजिए बीस बीस हज़ार का SIP कर रहे हैं, दस दस हज़ार का SIP कर रहे हैं, वो पैसा बढ़ के एक करोड़ एक दिन हो गया। उस बढ़े हुए पैसे को या पैसा निकालते हैं तो आपके इनकम में नहीं जोड़ा जाएगा। वहाँ जो पैसा बढ़ा, बीस लाख रुपया लगाया मान लेते हैं, एक करोड़ हो गया, तो बढ़ा कितना, अस्सी लाख। अस्सी लाख पे साढ़े बारह परसेंट का जो टैक्स बनता है, long term capital gain tax, वो देना है, उस साल देना है। उसके देने के बाद आपके अकाउंट में पैसा जब आया तो वो आपके इनकम में नहीं जोड़ा जाएगा, एक ही बार टैक्स जाएगा, Mutual fund का सेपरेट रहेगा, वो साढ़े बारह percent long term capital gain जाएगा। ये नहीं कि आप कम कमाते हैं, ज़्यादा कमाते हैं, गरीब हैं, अमीर हैं, करोड़पति हैं, आपको तीस परसेंट ना लगे, वही Mutual fund का जो स्लैब है आज तक का रूल साढ़े बारह परसेंट, पहले ये दस परसेंट था, अभी थोड़ा सा बढ़ गया तो साढ़े बारह परसेंट का दिया जाएगा, आपके इनकम में नहीं जोड़ा जाएगा। अगला है सर बैंक एफडी में ढाई लाख रुपया है, किस फंड में डालूं अभी 2024 में जबकि मार्केट लाइफ टाइम हाई है, तो क्या इन्वेस्ट करना चाहिए? आप इस पैसे को दस हज़ार का SIP बना लीजिए और पांच फंड जो टॉप का बताया था ऊपर में हाई रिस्क वाला फंड, उसमें आप लगाते चले जाइए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि अभी मार्केट हाई पे है। अगला क्वेश्चन है, मेरे बेटे का जन्म जनवरी 2024 में हुआ है, मुझे किस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए उनके लिए? आप दो फंड चुन लीजिए, S B I small cap, Nippon India small cap, दोनों में बराबर बराबर करके स्टार्ट कीजिए। धीरे धीरे आपको अच्छा लगेगा तो अपने नाम पे, वाइफ के नाम पे भी धीरे धीरे आप इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए। अभी आप शुरुआत बच्चे के नाम पे दो फंड से कीजिए, S B I small cap, Nippon India small cap, जो भी आप लगाना चाहते हैं, पाँच हज़ार तो ढाई ढाई हज़ार रुपया, दस हज़ार करना चाहते हैं तो पाँच पाँच हज़ार रुपया, दो फंड से शुरुआत करेंगे। धीरे धीरे जब आपको अच्छा लगेगा कि हाँ यहाँ पे रिटर्न बैंक पोस्ट ऑफिस से थोड़ा सा अच्छा है, तो अपने नाम पे भी, फैमिली के नाम पे भी आप SIP स्टार्ट कर सकते हैं। आपको इसी तरह Mutual fund के बारे में और कुछ जानना है, इन्वेस्टमेंट के बारे में जानना है, तो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। Mutual fund के रिलेटेड सब कुछ जानने के लिए StarSip dot in पे जाके कैलकुलेटर परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में दोस्तों के बीच इसे जरूर शेयर करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.